हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं अब से एक स्वागत करता हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल में आप मैंसे किसी को मेरे से बात करनी हो तो वीडियो के नीचे इस्टाग्राम आईडी दी है आप चाहू तो बात कर सकते हो तो आज हम बात करेंगे रेयाज और रेयाज बर से तेजी से फेमस होती जा रही ब्यूटी खान के बारे में बात करेंगे बैसे तो ब्यूटी खान और रेयाज कभी किसी से कॉम्पेटिशन की बात नहीं करते पर ये बात आप भी जानते हैं कि जब कोई किसी प्लेर फॉर्म पर होता है और तेजी से फेमस हो होता है या फिर नंबर वन पर होता है तो उनके फैंस कंपेर तो करते ही है रियाज इंडिया के नंबर वन टिक्टॉकर है रियाज की हर वीडियो टिक्टॉक के फॉर यू पेज में रहती है वो इंडिया के नंबर वन का समझते हैं पर ऐसा नहीं है रियाज का गाउं इंडिया और भूटान बॉडर पर है जो इंडिया में ही आता है इसलिए रियाज की नैशनल्टी इंडियन Soul बात करें ब्यूटी खान की तो अभी ब्यूटी खान टिक टॉक पर इंडिया में सब से तेज गुरो हो रही है ब्यूटी खान को टिक टॉक वीडियो बनाते तो एक साल हो गया लेकिन ब्यूटी खान फरवरी 2020 से इतनी वाइरल हुई ऐसे के मानो वो टिक टॉक की रिस्तेदार हो टिक टॉक के फॉर यू पेज में हर तीसरा या चौता वीडियो ब्यूटी खान का ही हो रहा था ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि लोग उनकी वीडियो को बार बार देख रहे थे ब्यूटी खान के एक्सप्रेशन लोगों को अपनी तरफ आकर सित करने में सबसे ज़्यादा कामयाब रहे हैं ब्यूटी खान ने मार्च 2020 मतलब एक महीने में ही एक से लेकर दस मिलियन फॉलोवर कम्पलीट किये और एक महीने में ही सबसे ज़्यादा फॉलोवर बढ़ने का एक रिकॉर्ड बन गया साइद इसलिए लोग सोचने लगे कि वो इतनी तेज आगे बढ़ रही हैं तो जल्द ही वो साइद इंडिया की नमबर बन क्रियेटर बन जाएं रियाज की फॉलोवर बनने की स्पीड काफी तेज है पर अभी ब्यूटी खान की ज़्यादा तेज है ऐसा मानना है कि जब कोई एकदम से बाइरल होता है तो उसके फॉलोवर बनने की स्पीड बहुत तेज होती है पर बाद में दीरे दीरे कम हो जाती है ब्यूटी खान का डंस बीडियो हो लिप सिंग हो या एक्सप्रेशन सभी बीडियो बाइरल हो रही है तो लगता नहीं है कि वो फिलहाल स्लो होने वाली है आने वाले टाइम में रियाज के नंबर वन पोजीशन के लिए खत्रा हो सकता है पर फिलहाल कोई खत्रा नहीं है और जब कोई नंबर वन पर होता है तो वो ये बास समझता भी है कि जितना नमबर वन पर पहुँचना कटिन है उससे कहीं ज्यादा कटिन है नमबर वन पर टिके रहना और रियाज के भी फॉलोवर बढ़ने की स्पीड तब बहुत तेज हो जाती है जब वो किसी सेलविटी के साथ कॉलेब कर लेते हैं जैसे पिछले दिनों हनी सिंग के साथ उनके वीडियो बहुत पायरल हुए थे तो ये लड़का इतनी जल्दी हांत आने वाला नहीं है ये एक कंपेर वीडियो है ना के हेट वीडियो इसलिए किसी भी क्रियेटर के लिए हेट कमेंट ना करें इसके अलावा आपकी कमेंट हमारे लिए बहुत वैल्यूबल है हेट कमेंट करने वालों से मैं बस इतना कहना चाहूंगा पहले बात करते हैं रियाज के डेट आफ वर्थ और हॉम टाउन की रियाज का जन 14 सितंबर 2003 को इंडो भूटान के जैगाओं में एक मिडिल क्लास फेमिली में हुआ था जैगाओं इंडिया और भूटान के बॉर्डर पर ही इस्तित है जैगाओं से भूटान केबल 2 किलो मीटर दूर है रियाज की फेमिली में 4 लोग है रियाज, रियाज की सिस्टर रियाज जो खुद एक टिक्टों स्टार है रियाज अपनी मम्मी पापा के लाड़ ले तो है ही साथी साथ वो अपनी बेहन से भी बहुत प्यार करते है रियाज बोलते है मेरी सफलता के पीछे मेरी बेहन का बहुत सपोर्ट है रेजा अपने भाई रियाज के लिए एक बहुत अच्छी जौब छोड़कर मुम्मई आ गई थी ब्यूटी खान जब केवल साथ महीने की थी तब उनके डैड की डैथ हो गई थी ब्यूटी की फैमिली में उनसे बड़े दो भाई और एक वेहन भी है लेकिन ब्यूटी खान की माँ अपने हस्बेन की डैस के बाद ब्यूटी को लेकर अपने माई के चली आई तब से ब्यूटी खान अपनी माँ के साथ मामा के घर ही रहती है ब्यूटी खान के वीडियो में अक्सर जो लड़की दिखाई देती है वो ब्यूटी खान के मामा की लड़की जिया खान है जिया खान और ब्यूटी खान ने लाइकी एप पर वीडियो बनाना स्टार्ट किया था जिया खान लाइकी एप पर ब्यूटी खान से भी बड़ी क्रियेटर है चलिए अब एजूकेशन की बात करते हैं रियाज ने अपनी 10th तक की पढ़ाई SHMD स्कूल जैगाउं भूटान से की है वो अपनी सुरुगादी पढ़ाई में तो एक बहुत अच्छे स्टूडेंट थे लेकिन जब उन्होंने टिक टॉक वीडियो बनाना स्टार्ट किया तो उन्होंने ये मन भी बना लिया कि उन्हें एक्टर ही बनना है इसके बाद वो अपने लुक और एक्टिंग पर बहुत मेहनत करने लगे इन सब के बाबजूद उनके टेंथ क्लास में 86% मार्क्स आये थे टेंथ के बाद उन्होंने तै कर लिया कि वो आगे की पढ़ाई कॉमर्स से करेंगे बात करने ब्यूटी खान की एजूकेशन की तो उन्होंने अपनी सुरुगाती पढ़ाई जैंगरा से की ब्यूटी खान भी स्कूल में एक अच्छी पर नटकर्टे स्टूडेंट थी स्कूलिंग करने के बाद डेरो जी यो कॉलिज से वो ग्रेजूएशन करने लगी चली अब बात करते हैं रियाज और बीटी खान टिक टॉक करियर के बारे में पहले बात करते हैं रियाज की रियाज ने टिक टॉक नॉमबर 2018 से सुरू किया उनके सुरूगाती वीडियो पर ब्यूज और लाइक बहुत कम आते थे पर रियाज लगातार लगे रहे और अपनी एक्टिंग और लुक को भी बहुत बदल दिया और एक दिन स्कूल ड्रेस में बनाया हुआ उनका एक वीडियो बाइरल हो गया इस वीडियो के बाद रियाज के सारे वीडियो बाइरल होने लगे और साल 2018 के बाद 2019 में वो एक फेमस क्रियेटर बन गए 2019 की स्टार्टिंग में जन्नत जुबैर मिस्टर फेजू इंडिया के सबसे बड़े फेमस टिक टॉक स्टार थे लेकिन रियाज ने एक एक करके सब को पीछे कर दिया और जब साल 2019 के एन में रियाज ने 25 मिलियन फॉलोवर क्रॉस किये तो वो इंडिया के सबसे बड़े फॉलोवर वाले क्रियेटर बन गए हाँ अगर जुलाई 2019 में मिस्टर फेजू की आईडि बेन न होती तो उनका सबसे बड़ा क्रियेटर बनना मुस्किल था पर इसके लिए कोई क्या कर सकता है अब बात करते हैं ब्यूटी खान के करियर की ब्यूटी खान ने लाइकी एप से वीडियो बनाना स्टार्ट किया था साल 2019 की स्टार्टिंग में लेकिन 3 मई 2019 से ब्यूटी खान ने टिक टॉक वीडियो अपलोड करना शुरू कर दिया उनके वीडियो पर रिस्पॉंस तो बैसा ही आया जैसा नॉर्मल यूजर को मिलता है उनके वीडियो पसंद भी किये जा रहे थे लेकिन जैसा रिस्पॉंस उन्हें फरवरी 2020 के एंड में मिला बैसा कभी नहीं मिला फरवरी के इन में उनका एक वीडियो इतना वायरल हुआ कि उसने टिक टॉक ही नहीं इंटरनेट पर दमाल मचा दिया बहुत से बड़े बड़े क्रियेटर उनके साथ डुएट कर रहे थे और बहुत से उनके इसी वीडियो की नकल कर रहे थे जिन में रियाज भी सामिल थे इसके बाद Beauty खान के सारे वीडियो बाइरल होते चले गए उनके expression, dance और comedy वीडियो के लोग दीवाने हो गए Beauty खान जितनी बाइरल हुई TikTok की हिस्टरी में साथ कोई इतना बाइरल नहीं हुआ होगा उनके March 2020 में ही मतलब एक महीने में ही एक से लेकर 10 मिलियन फालोवर हो गए जो कि एक record हो गया बात करें फैम की तो रियाज के अभी 40 मिलین फालोवर होने वाले हैं जो उन्होंने लगबख 18,00 वीडियो में किये हैं इसके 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 बात करें उनके Instagram फालोवर की तो इस्टाग्राम पर भी उनके 8 मिलियन फॉलोवर होने वाले हैं बात करें बीटी खान के फैम की तो ये बीडियो बनाने तक उनके 1800 से ज्यादा बीडियो में लगबग 18 मिलियन फॉलोवर हैं बात करें इस्टाग्राम की तो इस्टाग्राम पर उनके लगवक 600 के फॉलूवर हैं रियाज ने कई एलबम सॉंग किये हैं और कई प्रोजेक्ट उनके पेंडिंग में पड़े हैं बात करें ब्यूटी खान की तो उन्होंने कुछ कबर सॉंग में काम किया है पर वो अभी एकदम से फेमस हुई है तो पक्का है कि उनके कई सॉंग या कुछ और प्रोजेक्ट आएंगे बात करें हेटर्स की तो हेटर्स तो आप जानते ही हो लोगों ने इन क्रियेटरों को सर आँखों पर बिठाया इतना प्यार लोटाया तो कुछ लोग ऐसे हैं जो ये सब बरदास्त न कर सके और अब इन्हें हेट करने लगे हैं कमेंट में गालियां देते हैं किसी का मुण नहीं पकड़ा जा सकता पर गालियां देने वाला ये बता रहा है कि उनके माबाप ने उन्हें किस तमीज से पाला है ये हेटर लोग गंदी नाली के कीडे हैं कीडे ही रहेंगी तो फ्रेंड्स आज का वीडियो इतना ही था एक टिक टॉक का किंग है तो एक एकस्प्रेसन क्वीन आपको कौन है ज्यादा पसंद हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पूरा देखी लिया है तो आपकी बेल्यूवल कमेंट बहुत जरूरी है इसके अलावा वीडियो लाइक करें और अपने दोस्तों से सेर भी करें अंधेरी रात में निकली थी जभी तो नोचा था दरिंदो ने ये घटना दो पैर की थी अब बताओ क्या करें और बाप ने लगा ली फासी वकील का बयान सुनकर तुम्हारी लड़की ने पहल पी थी अब बताओ क्या करें तुम्हें कुछ चाहिए खाने को अगर सुनने वाले को सब्र आ जाए न तो बोलने वाले की आवकात दो कवड़ी की हो जाती है वीडियो एंड तक देखने के लिए थेंक्स हमारी हर अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर लें है